नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति मिश्रा। आइए नजर डालते हैं आज की सात बजे की सात बड़ी खबरों पर। बहराइच के हरदी के महसी महाराजगंज में मूर्ति विसर्जन के दौरान हुई हिंसा से इलाके में तनाव बढ़ गया है। बवाल के बीच बहराइच में इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई हैं। इस बीच परिवार ने रामगोपाल का अंतिम संस्कार कर दिया है। विधायक स्थानीय प्रशासन के समझाने के बाद परिवार अंतिम संस्कार के लिए तैयार हुआ। बहराइच में बवाल को लेकर CM योगी भी एक्शन में आ गए हैं। तीस उपद्रवियों को हिरासत में लिया गया है। बहराइच में महसी के महाराजगंज कस्बे में मूर्ति विसर्जन के दौरान गोली मारने से मृतक युवक का शव सुबह पौने आठ बजे गांव पहुंचा। मौके पर पहुंचे तहसीलदार को आक्रोशित ग्रामीणों ने खदेड़ दिया। कई थानों की पुलिस संग डीएम और एसपी मौके पर लोगों को समझाने में लगे, लेकिन आक्रोशित लोग हत्यारोपी के एनकाउंटर और घर पर बुलडोजर चलाने की मांग पर अड़े रहे। वहीं मुद्दे को लेकर सपा मीडिया सेल ने भाजपा पर हमला बोला। मीडिया सेल ने अपने एक्स अकाउंट पर लिखा, बहराइच में जिस गोपाल को गोली लगी है उसका मृत्यु पूर्व वीडियो देखिए। गोपाल एक मुस्लिम घर में जबरन घुसा, वहां से हरा झंडा उतार फेंका और जबरन भगवा झंडा लहराया। अब इस मासूम गोपाल के मन में ये करने का जहर किसने भरा, कौन इस साजिश में शामिल है, ये समझना कठिन नहीं है। इन सब में भाजपा और भाजपा के सत्तालोभी नेता शामिल हैं, जो अगले चुनाव तक यूपी के माहौल को दंगा फसाद में झोंक कर चुनाव जीतना चाहते हैं। घटना को लेकर Congress के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि बहराइच में गोली चली है, पूरे राज्य में जंगल राज्य है, सीएम को इस्तीफा देकर मठ चले जाना चाहिए। लखनऊ में पुलिस हिरासत में मारे गए युवक aman gautam के परिजनों से Congress के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने मुलाकात की। उन्होंने पीड़ित परिवार के लिए सरकार से एक करोड़ रुपए मुआवजे, सरकारी नौकरी और मामले की निष्पक्ष जांच करवाए जाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि आरोपी पुलिसकर्मी के खिलाफ तीन सौ दो का मुकदमा दर्ज करे। इस दौरान अजय राय ने कहा कि ये सरकार गरीबों पर अत्याचार कर रही है। उन्होंने कहा इस सरकार में अपराध और दंगों की बाढ़ आ गई है, खाकी के अत्याचारों से पूरा प्रदेश परेशान है। अजय राय ने aman gautam की मौत के मामले में पुलिस के द्वारा दिए गए बयानों को लेकर कहा कि छब्बीस साल का व्यक्ति जिसे कोई बीमारी नहीं थी, अचानक उसे हार्ट अटैक कैसे आ सकता है? ये सब पुलिस प्रशासन का अपने अपराधों को छुपाने का षड्यंत्र है। उत्तर प्रदेश में आगामी दस विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव भारतीय जनता पार्टी भाजपा के लिए महत्वपूर्ण परीक्षा साबित हो सकती है। इन चुनाव का महत्व इस बात से और बढ़ जाता है कि ये महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव के साथ ही होने की संभावना है। भाजपा ने उपचुनाव की तैयारियों में कोई कसर नहीं छोड़ी है और पार्टी के शीर्ष नेता मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के नेतृत्व में पूरे राज्य में जनसभाएं और रैलियां कर रहे हैं। भाजपा ने एक ऐसी रणनीति तैयार की है जिसमें मुख्यमंत्री Yogi Adityanath, उप मुख्यमंत्री Keshav prasad maurya और ब्रजेश पाठक एक साथ चुनाव प्रचार करेंगे। यह कदम उन अफवाहों को खारिज करने का प्रयास है जो पार्टी नेतृत्व में मतभेद होने की बात करती थी। संयुक्त रैलियों और जनसभाओं के माध्यम से भाजपा ये संदेश देना चाहती है कि पार्टी और राज्य सरकार में सब कुछ सुचारू रूप से सही चल रहा है।
सहारनपुर में रविवार को लगभग 200 मुस्लिम महिलाओं और 20-25 बच्चों ने एकजुट होकर सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किया। बुर्का पहने महिलाओं ने हाथों में तिरंगा झंडा और आई लव नबी के पोस्टर लिए हुए थी। प्रदर्शन के दौरान महिलाओं ने जोरदार नारेबाजी की और अपने नबी पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ की गई अभद्र टिप्पणी के खिलाफ आवाज उठाई। महिलाओं ने माइक में नारे लगाते हुए कहा, अगर कोई हमारे नबी के खिलाफ कुछ भी बोलेगा तो हम उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम किसी के लिए कुछ नहीं बोलते, इसीलिए कोई हमारे नबी या धर्म पर कुछ ना बोले। प्रदर्शन जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर नरसिम्हानंद के खिलाफ आयोजित किया गया। महिलाओं ने कहा कि नबी के खिलाफ किसी भी प्रकार की अभद्र टिप्पणी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath से नरसिम्हानंद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। योगी सरकार के राज्य मंत्री Sanjay Singh Gangwar ने रविवार को कहा कि गाय पर हाथ फेरने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है और नाद में लेटने से कैंसर ठीक हो जाता है। ये बातें उन्होंने पीलीभीत में गौशाला का उद्घाटन करने के दौरान कही। नौगवा पकड़िया में पचपन लाख रुपए की लागत से काना गौशाला का निर्माण कराया गया। राज्य मंत्री Sanjay Singh Gangwar रविवार को गौशाला का उद्घाटन करने पहुंचे थे। पूजा अर्चना के बाद गौशाला का उद्घाटन किया। Sanjay Singh Gangwar ने इस दौरान गाय की पूजा की और जनता को संबोधित किया। अपने संबोधन में उन्होंने गाय से कई बीमारियों के ठीक होने का दावा किया। पूर्वोत्तर रेलवे ने गोरखपुर रूट की चार दर्जन से अधिक ट्रेनों को निरस्त कर दिया है। इस रूट पर ट्रेनों से यात्रा करने वाले मुसाफिरों की मुश्किलें बढ़ गई। हालांकि दीपावली पर्व से दो दिन पहले ट्रेनों की बहाली भी हो जाएगी। पूर्वोत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी सीपीआरओ पंकज कुमार सिंह ने बताया कि 14 से 28 अक्टूबर के बीच 15 ट्रेनों को रद्द करने का फैसला लिया है। साथ ही चौसठ ट्रेनों के रास्ते भी बदल दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि ट्रेनों को कैंसिल करने और उनके रूट बदलने के पीछे कारण है कि पूर्वोत्तर रेलवे लखनऊ मंडल के गोरखपुर गोंडा रूट पर डोमिनगढ़ से जगतबेला के बीच ऑटोमेटिक सिग्नलिंग का कार्य कराया जाएगा। कुसमही गोरखपुर कैंट से गोरखपुर तक तीसरी लाइन को लेकर डोमिनगढ़ स्टेशन पर प्री नॉन इंटरलॉकिंग का काम होगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। यूपी से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.